राम राम दोस्तों। दोस्तों आप सभी ने बजट तो देख ही लिया है भाई, एज ए ट्रेडर बजट इतना अच्छा नहीं रहा है अगर आप देखेंगे, और उसका इम्पैक्ट हमें मार्केट में भी देखने को मिला है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे आपको काफ़ी शार्प सेलिंग देखने को मिली, लेकिन मार्केट में फिर से आपको रिकवरी देखने को मिली। तो यहाँ पे बहुत सारे सवाल खड़े हो जाते हैं। जैसे आप वन डे के टाइम फ्रेम पे आएंगे तो आपको थोड़ी सी एक सिचुएशन दिखाई देगी कि मार्केट एक ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट करते हुए चल रहा था, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, फिर मार्केट ने इसका दिया ब्रेकडाउन। तो यहां से क्या सिचुएशन थी, मैं आपको हमेशा क्या कहता हूं कि अगर ट्रेंड लाइन है, सपोर्ट ले रहा है, अगर ब्रेकडाउन मिल रहा है, जब तक पिछले सपोर्ट से मार्केट नीचे नहीं चलता तब तक आपको नेगेटिव साइड कुछ भी एग्रेसिव प्लान नहीं करना चाहिए। कितने लोग इस बात को समझते हैं मुझे कमेंट करके बताइए, यस और नो में अपना जवाब दीजिए। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये जो हमारा पिछला सपोर्ट है वो इस जोन के पास है और इसी जोन से मार्केट में आज बाइंग आई हुई है, क्योंकि वन डे का टाइम फ्रेम है, कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है और यहीं पे आपका राउंड लेवल भी है 24,000 का एक राउंड लेवल भी आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो हमें क्लियर क्लियर बात समझ में आ गई कि जब तक इस जोन का ब्रेकडाउन नहीं मिलता तब तक नेगेटिव साइड आपको प्लानिंग नहीं करनी चाहिए। दूसरी, आज की कैंडल को देख के हमें एक बात और समझ में आई है कि मार्केट में अभी भी बायर्स मौजूद है जो मार्केट को ऊपर की तरफ आपको पुश करते हुए ले जा रहे हैं। बात समझ में आ गई। तो फिर काफी लोग सोचेंगे कि इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन का फिर क्या मतलब रहा। तो इसका अभी तक कोई मतलब नहीं है जब तक कि मार्केट इसके नीचे प्राइस सस्टेन करना शुरू नहीं करता या 24,000 से नीचे प्राइस जाना शुरू नहीं करता, तब तक इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन का कोई भी मतलब नहीं है। दूसरी चीज, अगर इस तरह से बाइंग आ रही है तो कहीं ना कहीं मार्केट फिर से आपको एक नया हाई लगाते हुए दिखाई दे सकता है और फिर चाहे मार्केट कुछ रिवर्सल प्लान करे। हाँ, मार्केट में तेजी काफी समय से आ रही है, कुछ प्रॉफिट बुकिंग की जरूरत है, लेकिन वो प्रॉफिट बुकिंग आपको कब देखने को मिलेगी इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। पर लेकिन आप तैयार रहेंगे, अगर 24,000 से नीचे जाने लगेगा तो आप कुछ नेगेटिव साइड का प्लान करने के बारे में सोचेंगे। दोस्तों, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे चीजों को, ध्यान से देखो, 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप आएंगे या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आप जाएंगे, इस जोन पे थोड़ा सा ध्यान दो।
भाई इस जोन से आपको पहले रिजेक्शन देखने को मिला था, ब्रेकआउट मिला तो आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है, फिर से ब्रेकडाउन मिला तो फिर से मार्केट रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि मार्केट के सामने अभी एक इंपॉर्टेंट रुकावट बनी हुई है। खुद ही सोचो आप, जब तक मार्केट इस रेंज से ऊपर नहीं निकलता तब तक पॉजिटिव साइड कुछ प्लान करने का बेनिफिट है कि नहीं है, खुद ही सोचो। अगर हमें मल्टीपल टाइम यहां से रेजिस्टेंस देखने को मिल रहे हैं, पहले भी आप देखेंगे मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करते हुए मार्केट दिखाई दिया है, तो इसलिए बेनिफिट क्या है कि जब तक इससे ऊपर मार्केट नहीं जाता तब तक आप प्लान मत करो पॉजिटिव साइड। तो पॉजिटिव साइड आप कब सोचेंगे? इसके ब्रेकआउट के बाद ही सोचेंगे आप पॉजिटिव साइड के बारे में। यानी कि 24,550 का अगर मार्केट ब्रेकआउट दे देता है तब आप पॉजिटिव साइड सोचेंगे। दूसरा, हमारे लिए एक समस्या बनी हुई थी 24,500, मार्केट बार बार इसका ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा था लेकिन क्लोजिंग इससे ऊपर ही दे रहा था। आज मार्केट ने क्लोजिंग इससे नीचे दे दी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि नेगेटिव ट्रेंड यहां से मार्केट में चल जाएगा, क्योंकि मार्केट में जो ये रिकवरी आई है, जो बायर्स मार्केट को ऊपर की तरफ खींच के ले गए हैं, तो इसका क्लियर क्लियर मतलब ये है कि कहीं ना कहीं अभी भी बाजार में बायर्स मौजूद है, तो इसलिए उनके साथ आपको छेड़खानी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। दूसरी चीज, हम यहाँ पे एक बात और ऑब्जर्व कर रहे हैं कि अगर मार्केट इससे नीचे चलना शुरू हो जाए 24,400, तब आप नेगेटिव साइड प्लान कर सकते हैं। अब सवाल यहाँ पे खड़े होते हैं, चलो हमें समझ में आ गया कि पॉजिटिव साइड हमें कब सोचना है, नेगेटिव साइड हमें कब सोचना है, लेकिन क्या-क्या इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस हो सकते हैं, आइए उन चीजों को एक बार समझने की कोशिश करते हैं। मैं आपके लिए यहाँ पे सीधे-सीधे हाई को पकड़ता हूं और लो को पकड़ लेता हूं, ठीक है। कुछ लाइनें ड्रॉ करता हूं, तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए। एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी उठा लेता हूं और यहां पे ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, ड्रॉ कर दिया। एक और लाइन उठा लेता हूं, एक यहां पे मैंने फिर से एक लाइन ड्रॉ कर दी, राइट। फिर यहां पे भी एक लाइन उठा लेता हूं, ये भी ड्रॉ कर दी। एक लाइन और उठा लेता हूं, ये ड्रॉ कर दी, ठीक है। इसके बाद एक और, ये भी ड्रॉ कर दी। अब ध्यान से देखो, अभी हमने प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग देखा था, इस जोन से आपको रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। फिबोनाची क्या बता रहा है? फिबोनाची भी बता रहा है कि ये 0.618 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है।
मैंने आपको दो ही चीजें बताई हुई है कि 0.5 और 0.6 ऐसे जोन है जो मार्केट को बाउंस भी करवा सकते हैं और रिजेक्शन भी दे सकते हैं। यहाँ पे मार्केट 0.618 से रिजेक्शन ले रहा है और मैंने अभी आपको क्या समझाया कि जब मार्केट इससे ऊपर ब्रेकआउट दे दे तभी आपको पॉजिटिव साइड कुछ प्लान करना चाहिए। तो यानी कि 24,557 के ब्रेकआउट के बाद आप पॉजिटिव साइड कुछ प्लान कर सकते हैं। तो उस सिचुएशन पे आपके लिए जो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है वो 24,689 फिबोनाची के अकॉर्डिंग हो सकता है। वहीं पे अगर हम देखेंगे कि मार्केट 0.5 पे यहाँ पे एक सपोर्ट जोन पे है, तो इसके लिए यानी कि 24,465 हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देता है फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 0.382 हो सकता है, यानी कि 24,373 हो सकता है। इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है फिर 24,259 आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकते हैं। लेकिन सवाल उठता है अगर मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दे दी, उस सिनेरियो पे आप क्या करेंगे? उस सिनेरियो पे ध्यान से देखो, मैंने क्या कहा कि इसके ऊपर आपको पॉजिटिव सोचना चाहिए। अगर इस बीच कहीं भी मार्केट गैप अप ओपनिंग दे दे तो उसके लिए हमारा कोई मतलब है ही नहीं। भाई अगर इससे ऊपर जाएगा तो हम पॉजिटिव साइड सोचेंगे, या फिर 0.5 से नीचे प्राइस सस्टेन करना शुरू कर देगा तो हम नेगेटिव साइड कुछ सोचेंगे। ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर हुई कि नहीं? तो हमें क्या देखना है कि इस बीच कहीं भी गैप अप ओपनिंग हो जाए, शांति से बैठ के मार्केट को ऑब्जर्व करना। हाँ, अगर मार्केट यहाँ पे जाके गैप अप ओपनिंग देके टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे दे तो आप पॉजिटिव साइड कुछ प्लान कर सकते हैं, एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखते हुए। वहीं पे अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग दे दी, उस सिचुएशन पे क्या करेंगे भाई? जैसे कि हम देख रहे हैं कि इस वाले सपोर्ट जोन से मार्केट बार बार सपोर्ट लेके बाउंस कर रहा है, तो अगर मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग देता है तो हम पूरा फोकस कर देंगे 0.382 पे, जो कि क्या है 24,373 आपके लिए अगला इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। अगर मार्केट में आपको एक गैप डाउन ओपनिंग देके इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा ये, इसका अगर ब्रेकडाउन हो गया तो आपको और भी नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है। नहीं तो मार्केट अगर इससे ही सपोर्ट लेके बाउंस करने लग गया तो यहां से आप पॉजिटिव साइड कुछ सोचेंगे और ज्यादा बड़ा कुछ नहीं सोचेंगे, क्योंकि फिर रुकावटें वही है 0.5 की है, 0.618 की, और इसके साथ साथ 24,500 भी आपके लिए एक रुकावट का कारण बन सकता है। तो आइए एक नजर हम फिन nifty पे भी डाल लेते हैं कि फिन nifty में क्या सिचुएशन बनी हुई है। जैसे कि हम फिन nifty को ऑब्जर्व कर रहे थे कि फिन nifty एक रेंज में चल रहा था, आज इस रेंज का आपको ब्रेकडाउन देखने को मिला है, लेकिन यहां से क्लियरिटी मार्केट में ये नहीं मिली है कि क्या इससे नीचे देखो ब्रेकडाउन तो मिल गया, लेकिन कहीं ना कहीं बायर्स भी आए हैं। हाँ, जितना nifty 50 में बायर्स आया है उतना आपको nifty फाइनेंशियल सर्विसेज में बायर्स देखने को नहीं मिला है, लेकिन ब्रेकडाउन आपको मिल रहा है। तो कल आप फोकस करेंगे, अगर मार्केट में फिर से इसी रेंज में चला जाता है, पॉजिटिव मोमेंटम देके, गैप अप ओपनिंग देके, तो नेगेटिव साइड आपको प्लान करने से बिल्कुल बचना चाहिए जब तक कि मार्केट इस वाले सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन नहीं दे देता, या फिर मोटे मोटे शब्दों में समझे 23,200 से नीचे प्राइस सस्टेन नहीं करना शुरू कर देता, तब तक आपको नेगेटिव साइड कुछ भी प्लानिंग के बारे में नहीं सोचना चाहिए। इस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। लेकिन अगर मार्केट पॉजिटिव साइड चलता है तो मार्केट फिर से इसी रेंज में जाएगा और मार्केट के लिए यही एक रेजिस्टेंस जोन बनने वाला है। आइए इसे एक छोटे टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ध्यान से देखो, इस वाले एरिया में आपको सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जब इसका ब्रेकडाउन मिला तो रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। ये आपके लिए कौन सा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है? 23,550। तो खुद ही सोचो आप, अगर मार्केट यहां से आपको एक पॉजिटिव मूव दिखाता है, क्योंकि नीचे एक सपोर्ट एरिया भी है, अगर यहां से एक पॉजिटिव मूव आता है तो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया कौन सा हो सकता है प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग? यही तो हो सकता है जो इंपॉर्टेंट आपके लिए पहले क्या था, एक सपोर्ट था, ब्रेकडाउन मिलके अब उसकी क्या एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, एक रेजिस्टेंस की तरह आपकी उसके लिए एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। लेकिन वहीं पे अगर नेगेटिव मोमेंटम देना चाहता है तो खुद सोचो, अगर इस वाले जोन पे सपोर्ट जोन भी है और हमें दिखाई दे रहा है कि यहां से बाइंग भी मार्केट में आ रही है, तो इस सपोर्ट जोन के ब्रेकडाउन के बाद ही आप नेगेटिव साइड प्लान करेंगे। हाँ, अगर नेगेटिव मोमेंटम आता है, यहां तक आप स्कैल्पिंग पे अगर फोकस करना चाहते हैं तो वो एक अलग बात है, आप स्कैल्पिंग पे फोकस करते हुए चल सकते हैं। क्लियरिटी मिली कि नहीं मिली, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई। आइए मैं आपको कुछ और चीजें भी दिखाने की कोशिश करता हूं। अगर आप 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो आपको इसके मार्केट के बारे में थोड़ी सी क्लियरिटी और दिखाई देगी। इसके जस्ट नीचे वही सपोर्ट जोन है जो कि हमने वन डे के टाइम फ्रेम पे देखा था, लेकिन यहां पे एक और इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है 23,000 का राउंड लेवल, और राउंड लेवल को हम इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करते हैं, चाहे हम बैंक nifty की बात कर रहे हो, चाहे हम nifty 50 की बात कर रहे हो, किसी भी इंडेक्स की बात कर रहे हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।